अज्जैनी अबंतिका नगरी में ब्राजे अज्जैन के सनरक्षक स्री काल भहरव जिनको भोले नात का दूसरा रूप माना जाता है अज मैं आपको करवाओंगा भगवान काल भहरव के दर्संद जोकी अज्जैन के एक उत्वाल है और आज हम गूम रहे हैं अज्जैन हरर महादेब के शार्थ में चलिए सुरू करते हैं स्री काल भहरव मंदिर अज्जैन की दार्सने क्यात्रा वज्जैन महाकालिशर जोतर लिंग से करीब आठ किलोमीटर दूर छिप्रा नदी के किनारे स्री काल भहरव भगवान का मंदिर उच्थापत है जो की वज्जैन के सनरक छक देव के रूप में जाने जाते हैं जिनका रूप अति अग्र है और प्रशाद में इनको मदरा चड़ाई जाती है यहीं की सराव चड़ाई जाती है जैसे ही आप मंदर पहुंचते हैं तो आपको प्रशाद की बहुत सारी दुकाने देखने के लिए मिल जाती हैं जहां से आप प्रशाद ले सकते हैं सराव की दुकान से सराव चड़ाने के लिए ले सकते हैं और बढ़ जाते हैं आंगे मंदर की तरफ धीरे धीरे चलते जाएए अगर भीड नहीं है तो आराम से आपको दर्शन हो जाते हैं मंदर के सामने ही आप पहुंचते हैं तो देखते हैं कि जूता चपल रखने के लिए इस्टेंड है जूता का चपल का स्टेंड है जहां पर आप जूता चपल इस्टेंड पर रखकर आंगे बढ़ जाते हैं दर्शनों के लिए दर्शनों के साथ साथ आप देख सकते हैं यह जो बेरिकेट लगे हैं इनमें हजारों की संख्या में लाखों की संख्या में एक छाओ पूर्ती के लिए धागे बांधे गए हैं अब हम अंदर घुसते हैं तो राइट साइड में आपको दीपोत सब देखने के लिए मतलब दीप स्थम आपको देखने के लिए मिल जाता है जब हम पहुँचे थे रात की समय में तो दीप दीपदान हो चुका था थोड़े थोड़े दीपक जल रहे हैं अभी उपर से नीचे तक और अब हम बढ़ते हैं आगी की ओर अब वो घड़ी नजदीक है जब आप भगवान काल भहरव के दर्शन कर पाएंगे एवं उनकी पिर्थमा को मदरा पान करते हुए देख पाएंगे हमारे इस ब्लॉग में आप देख सकते हैं ये सामने भगवान स्री काल भहरव भगवान के दर्शन हो रहे हैं जै श्री काल भहरव कमेंट बाक्स मैं झरूर लिखिएगा और आप यह देख सकते हैं कैसे मजण स्री काल भहरव मदरा पान ययनि की सराव का पान कर रहे हैं सेवन कर रहे हैं यह पुजारीजी ने प्लेट में मदरा को लिए और ये प्रित्मा के मुख से लगा दिया और प्रित्मा स्राव धीरे-धीरे करके पीती जाती है फिर से डाली उन्होंने और आप ये देखिए फिर से प्रित्मा ने प्रित्मा को मुझे लगा दिया स्राव की प्लेट को तो आप ये देखिए फिर से स्रीकाल भहरव भगवा ने स्राव का शिवन किया है तो यह है प्रतेक्ष दर्शन प्रतेक्ष प्रतेक्षी करौन स्री काल भहरव भगवान का और यह बाहर उनकी भहरवी हैं हर भहरव की एक भहरवी होती हैं तो भहरवी देवी हैं और हमारे दर्शन पूर्ण हो चुके हैं स्री काल भहरव भगवा का मंदिर निर्माड भद्र से नमक राजा द्वारा कराया गया था ऐसा उल्लेक मिलता है इसके बाद परमारकाल में इस मंदर का निर्माड कारे हुआ ऐसा माना जाता है बैसे भी वो जैन परमारों की नगरी रही है सादक भक्त और अगोरी साल भर में आने वाली कलास्टमी क बहुत बेसबरी से इंतजार करते हैं क्योंकि कलास्टमी के दिन भगवान काल भेरव मंदर के परशर में यहाँ पर लोग अनुष्ठान और अपने-अपने मंतरों को सिद्ध करते हैं स्री काल भेरव भगवान की आरती का समय सुभाय साम साड़े आठ बजे निरधारत है आप देख सकते हैं सुन सकते हैं यहाँ पर ढोल लंगाड़ों के साथ में भगवान स्री काल भेरव की आरती की जारी है और लोग बाग हाथ जोड़कर खड़े हुए हैं अब हम बढ़ते हैं आगे स्री काल वहरव मंदर परशर में एक और मंदर है गुरू भगवान दततरे भगवान का मंदर चलिए आपको दर्शन करवाते हैं भगवान दततरे के यह आप स्थम्ब देख रहे हैं और यह शामने देखिए इन स्थम्बों के बीच में स्री भगवान दततरे के दर्शन आप यह कर रहे हैं यहाँ पर एक पंडित जी बैठे थे वो काला धागा सभी को बांध रहे थे हमने भी बो काला धागा बनभाया आप यह देख सकते हमारे मित्र पहले दीपिंद्र भाही बनभा रहे हैं तो उसके बाद मैं यह मैंने हाथ आगे बढ़ा दिया और इन पंडित जी का एक अजीब सा करना मुझे यह लगा कि यह फैवी क्यूक से धागे को चिपका रहे थे ताकि वो आगे कभी छूटे ना और बागे के बची वे छूचे वो चाकू से काट दे रहे थे ऐसे ही लगातार इनको पशीना आ रहा था और लोग बाग आते जा रहे थे आते जा रहे थे जो भी कुछ मन से हुआ चड़ावा जरूर चड़ाना चाहिए क्यूंकि हम किसी से कुछ ले रहे हैं तो उसको उसका फल जरूर देना चाहिए नहीं तो इसका बुरा प्रभाव होता है और एक तरह से दोस्त लगता है और यह बच्चों को देख सकते हैं बच्चों को यह काला धागा बांध रहे हैं पंड़े जी तो इसी के साथ में ही हमारा ब्लॉक समापती की ओर है यह थे वो जैन स्री काल भहरा बंदर के दरशन भगवान स्री मैं अपना स्वभा के समझ में आपर दो भी कुछ मैंने ब्लॉक कम्प्लीट कर लिया है काल भहरा भगवान का और बहुत सारे लाखों की संक्या में प्राथनाओं के धागे हां पर बले हैं और एक बार प्रांगन देख लो